Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS। और CSAT के आज के क्लास के अंदर मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस कर रही हूँ compound interest. Okay, simple interest मैं आप लोगों के साथ ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ, आज compound interest हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आ, एक बात सभी ने माइंड में रखनी है कि जब आप CSAT के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, सभी को पता है कि यूपीएससी जो क्वेश्चंस आप लोगों से पूछती है डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आते एग्जाम के अंदर, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आते एग्जाम के अंदर कि हाँ जी डायरेक्ट फॉर्मूला फिट किया और आपका आंसर आ गया। हमेशा लॉजिकल क्वेश्चंस आते हैं। That means what कि हमारे लॉजिक्स क्लियर होने चाहिए कि एक्चुअल में हो क्या रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर हम देखें, बात करते हैं compound interest की, तो compound interest का हमें पता होना चाहिए होता क्या है, होता क्या है compound interest. मान लो एक पर्सन है, ये पर्सन है, ठीक है, और इस पर्सन ने कुछ पर, पैसे किसी से उधार ले लिए, मान लो सौ रुपए ले लिए, ठीक है। अब सौ रुपए ले लिए उससे, तो अगले साल क्या होगा, अगले साल क्या होगा, उसको कुछ ना कुछ इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अब जो इंटरेस्ट उसको देना पड़ेगा, तो अगर हम फर्स्ट ईयर की बात करें तो फर्स्ट ईयर पे जितना भी इंटरेस्ट होता है that is according to the rate of interest. मान लेते हैं ten percent rate of interest के हिसाब से हमने उसको पैसे देने, तो फर्स्ट ईयर में उसको कितने पैसे बनेंगे, देने पड़ेंगे। अगर वो कहता है कि एक साल के लिए मैंने लिया है पैसा, that means कि सौ पे दस रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, तो कितने देगा वो, एक सौ दस रुपए देगा। एक सौ दस के अंदर से बेटा देखो सौ रुपए तो उसका प्रिंसिपल है, ठीक है, और जो टेन रुपीज है वो उसका इंटरेस्ट है। अब बात आती है कि हाँ जी सेकेंड ईयर की मैं बात करूं तो यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट की अगर हम बात करें तो हर बार टेन परसेंट ही देना पड़ेगा, और किसके ऊपर देना पड़ेगा, जो उसकी प्रिंसिपल अमाउंट है। बट अगर हमारे पास में compound interest की हम बात करें तो वो कहता है कि हाँ जी जो लास्ट ईयर के अंदर, अगर मैं सेकेंड ईयर की बात करूं तो वो कहता है कि लास्ट ईयर के अंदर जो आपका कुछ इंटरेस्ट बना था, इस इंटरेस्ट पे भी मैंने इंटरेस्ट लेना है, ठीक है, इस इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट लेना है। That means what कि नेक्स्ट टर्म के लिए जो आपकी अमाउंट है ये क्या बन जाएगी, प्रिंसिपल बन जाएगी। आपके पास में क्या बन जाएगी, प्रिंसिपल। That means कि अब हमें इसके ऊपर टेन परसेंट देना पड़ेगा, मीन्स सिर्फ सौ पे टेन परसेंट नहीं देना, अब इस टेन का भी लगेगा। ओके, तो कितना हो गया, इसका टेन परसेंट हो गया इलेवन, इसका टेन परसेंट कितना हो गया, इलेवन हो गया। That means कि अभी नेक्स्ट टर्म के लिए अब आपको क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर बेटा इलेवन रुपीज और ऐड करके देने पड़ेंगे। इलेवन रुपीज और ऐड करोगे that means कि वन ट्वेंटी वन रुपीज देने पड़ेंगे। क्लियर? मीन्स what कि अभी हमारे पास में जो टोटल इंटरेस्ट की अगर मैं बात करूं तो सौ रुपए तो स्टार्टिंग में हमारे पास में प्रिंसिपल था और इंटरेस्ट कितना बन गया हमारे पास ट्वेंटी वन, मीन्स कि ट्वेंटी वन रुपीज उसको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। डन। तो ये जो ट्वेंटी वन है ये क्या हो गया, उसका compound interest हो गया।
अगर बात हो रही होती सिंपल इंटरेस्ट की तो हर बार उसको टेन टेन रुपीज ही एक्स्ट्रा देने पड़ते, दैट मीन्स कि ट्वेंटी रुपीज बनता है इंटरेस्ट। बट अभी इस टेन पे भी इंटरेस्ट देना पड़ेगा टेन परसेंट, दैट मीन्स कि एक रुपया एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। पॉइंट क्लियर है? तो अभी इसी कंसेप्ट पे बेस्ड हम क्वेश्चन करेंगे। हाँ, फॉर्मूला जो है वो भी आपको लर्न होने चाहिए वैसे तो, ठीक है। कभी किसी क्वेश्चन के अंदर लॉजिकली आपको फॉर्मूला भी यूज करना पड़ सकता है, तो फॉर्मूला भी पता होना चाहिए, कंसेप्ट भी क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो अभी पहले देखिए अपने पास में क्वेश्चन आया हुआ था सी सेट 2018 के अंदर, 2018 का क्वेश्चन है। अब यहाँ पे देखो क्या है, कह रहा है कि a person bought a refrigerator worth twenty two eight hundred, बाईस हजार आठ सौ रुपए का, with 12.5% interest compounded yearly. At the end of first year he paid 8,650 rupees and at the end of the second year he paid nine hundred, 9,125 rupees. How much will he have to pay at the end of third year to clear the debt? तो उसको थर्ड ईयर में कितना पैसा देना पड़ेगा? अब सीधी सी बात है, अगर हमें लॉजिक पता है कि हाँ जी हो रहा क्या रहा है एक्चुअल में, फिर तो कुछ भी नहीं है क्वेश्चन के अंदर। अब यहाँ पे कोई डायरेक्ट फॉर्मूला भी नहीं लगा सकते। तो अब देखो, अगर हम बात करते हैं कि स्टार्टिंग में जो वर्थ है हमारी इसकी रेफ्रिजरेटर की, ये है, ठीक है। जब हम फर्स्ट ईयर के अंदर आए, आते हैं, फर्स्ट ईयर, तो फर्स्ट ईयर के अंदर उसको कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा? 12.5%, 12.5% किसका 12.5% इसका। अब हमें पता है कि 12.5% की वैल्यू क्या होती है बेटा, वन बाई एट के इक्वल होती है। दैट मीन्स कि इसका वन एट्थ उसको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, ठीक है। अगर हम इसका वन एट्थ देखें तो वन एट्थ कितना बन रहा है, ये हो गया आपके पास में, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह छः, आठ आठ चौठ, आठ पाँच चालीस। दैट मीन्स कि इतना उसको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। दैट मीन्स कि जो टोटल अमाउंट है वो कितनी बन गई, दोनों को ऐड करेंगे हम, दोनों को ऐड करेंगे, दोनों को जब आप ऐड करोगे तो वैल्यू कितनी बन गई आपके पास में, आ, ये हो गया सिक्स और ये हो गया फोर एंड फाइव, इतना बन गया, इतना बन गया। अब उसने पे कितना कर दिया, कह रहा है कि उसने फर्स्ट ईयर के अंदर eight thousand six hundred and fifty rupees paid कर दिया, ठीक है। कितना पे कर दिया, eight hundred six thousand and fifty rupees pay कर दिया। कंसेप्ट को समझो, मैं कंसेप्ट को समझा रही हूँ आप लोगों को और कुछ नहीं है। इतना पे कर दिया, इतना पे कर दिया, दैट मीन्स कि अभी जो अमाउंट है वो कितनी रह गई है जो उसने वापस रिटर्न करनी है। तो जो पेंडिंग अमाउंट है, पेंडिंग अमाउंट कितनी रहेगी, इसके अंदर से अगर मैं इसको माइनस कर देती हूँ तो मेरे पास में पेंडिंग अमाउंट बच जाएगी। इसको हम इसके अंदर से माइनस करते हैं तो नेक्स्ट ईयर के लिए जो पेंडिंग अमाउंट रहेगी हमारे पास में, हाँ जी, जो पेंडिंग अमाउंट आपके पास रहेगी, पेंडिंग अमाउंट कितनी रहेगी, ये हो गया आपके पास सत्रह हजार रुपये। कितना हो गया, सेवनटीन थाउजेंड हो गया। बताओ इसमें कोई डाउट? इसके अंदर से मैंने इसको माइनस कर दिया, सत्रह हजार बच गया। अब नेक्स्ट टाइम compound interest है, दैट मीन्स कि जितनी भी हमारे पास में अमाउंट है पूरे के ऊपर इंटरेस्ट लगेगा, पूरे पे इंटरेस्ट लगेगा। अब इस पे हम जब सेकेंड ईयर की बात करेंगे तो सेकेंड ईयर में कितना इंटरेस्ट लगेगा, अगेन ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट और you can say one by eight, one by eight, one by eight लगा, दैट मीन्स कि कितना इंटरेस्ट लगा, फर्स्ट ईयर का ये था, ठीक है, टोटल वैल्यू ये बन गई, उसके अंदर से इसको हमने माइनस कर दिया, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट के लिए अगेन वन बाई एट लगेगा, तो यहाँ पे वैल्यू कितनी आ गई, ये हो गया हमारे पास में आठ दूनी सोलह, एक आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ पंजे चार, इक्कीस सौ पच्चीस रुपये लग गए, इक्कीस सौ पच्चीस रुपये लग गए। अब यहाँ पे नेक्स्ट टर्म के लिए देखो टोटल अमाउंट कितनी बन गई, इतना था इतना और हमारे पास इंटरेस्ट लग गया, दैट मीन्स की वैल्यू कितनी हो गई, उन्नीस हजार एक सौ पच्चीस रुपये हो गए। अब उसने पे कितने कर दिए, हाँ जी पे कितने कर दिए उसने, पे कर दिए उसने नेक्स्ट टर्म के लिए नौ हजार एक सौ पच्चीस रुपये, नौ हजार एक सौ पच्चीस रुपये। अब जब उसने नौ हजार एक सौ पच्चीस रुपये पे कर दिए हैं, दैट मीन्स व्हाट कि अब उसके पास में जो पेंडिंग अमाउंट है, पेंडिंग अमाउंट कितनी रह गई, इसके अंदर से इसको आप माइनस कर दोगे, माइनस कर देंगे, कितना रह गया, दस हजार रह गया, दस हजार रह गया, तो पेंडिंग अमाउंट रह गया बेटा अपने पास में दस हजार रुपये, दस हजार रह गया। हाँ जी दिखाई नहीं दे रहा, एक सेकेंड, हाँ जी अब थोड़ा सा स्पेस बन गया हमारे पास में, कितना है टेन थाउजेंड। अब नेक्स्ट ईयर के लिए अगेन अभी उसको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, अब वो उस पर अगेन इंटरेस्ट कितना लगाएगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, तो थर्ड ईयर के अंदर इंटरेस्ट कितना लगेगा, one by eight, one by eight, one by eight means कितना लगा, हाँ जी अगर हम बात करते हैं बेटा वन बाई एट लगेगा इंटरेस्ट, तो वन बाई एट कितना हो गया इसका, वन बाई एट हो गया आपके पास में, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ पंजे चालीस, बारह सौ पचास रुपये लग गया, बारह सौ पचास रुपये लग गया। दैट मीन्स कि अभी अपनी अमाउंट कितनी होगी, इतना था इतना इंटरेस्ट और लग गया, दैट मीन्स कि ग्यारह हजार दो सौ पचास रुपये। ओके, तो पेंडिंग अमाउंट कितनी है, ग्यारह हजार दो सौ पचास रुपये। तो आंसर क्या आ जाएगा, eleven thousand two hundred and fifty rupees.
आई होप सभी को कंसेप्ट क्लियर हो गया। क्या हो रहा है एक्चुअल में कि डायरेक्ट कोई भी फॉर्मूला नहीं लग रहा, कंसेप्ट आपका यहाँ पे यूज हो रहा है कि हाँ जी जब आप compound interest की बात कर रहे हो तो जो आपकी रिमेनिंग अमाउंट होगी, ठीक है, उसके ऊपर आपका आ, जितना भी इंटरेस्ट लगेगा according to rate of interest वो आपको पे करना है साथ में ऐड करने के बाद में, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जो प्रीवियस अमाउंट है उसके ऊपर आपका इंटरेस्ट लगेगा। Clear? So let us move to the next one. Next question की तरफ मूव करें। समझ आ गया सभी को? तो अभी इसी तरह के कुछ क्वेश्चंस जिसके अंदर हम देखते हैं कि हाँ जी आ, कुछ कंसेप्ट यूज हो रहा है, तो उस तरह के क्वेश्चंस मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस कर रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, क्या है question? A man invested a certain sum in a scheme E. एक स्कीम है ए जिसपे उसने 15% रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से दो साल के लिए पैसा लगाया and earn 1950 at simple interest. देखो क्या गिवन है यहाँ पे हमारे पास में, सिंपल इंटरेस्ट गिवन है कि सिंपल इंटरेस्ट पे लगाया। He increases his sum by X rupees and invested in another scheme B at 10% per annum. <coughs> Excuse me, compound interest for 2 years and received 1680 as a compound interest. Find the value of x. X की वैल्यू फाइंड आउट करो। अब हमारे पास में क्या क्या गिवन है? रेट गिवन है, टाइम गिवन है, टाइम गिवन है और सिंपल इंटरेस्ट गिवन है। From here we can find out the principal amount, means total कितने पैसे उसने लगाए थे स्टार्टिंग में स्कीम ए के अंदर, वो हम फाइंड आउट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो प्रिंसिपल यहाँ पे क्या होगा हमारे पास में, सिंपल इंटरेस्ट कितना है उन्नीस सौ पचास रुपए into hundred divided by rate into time. तो ये कितना हो गया आपके पास में, आ, ये हो गया बेटा अपने पास में पंद्रह दूनी तीस, तीस से ये सीधा चला गया, तीन छिंग अठारह, तीन पंजे पंद्रह, सीधा आ गया आपके पास पैंसठ सौ। कोई अलग से मैंने कुछ फॉर्मूला नहीं लगाया, सभी को पता है कि simple interest is equal to P R T by hundred, ठीक है। तो अगर आपको पी फाइंड आउट करना है तो हंड्रेड इधर मल्टीप्लाई हो गया और आर टी से डिवाइड हो गया। अगर फॉर्मूला पे देखें, वैसे इसको आप डायरेक्टली देख सकते हो, देखो कैसे कि अगर यहाँ पे क्या कह रहा है, पंद्रह परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाया दो साल के लिए, दो से एक साल के लिए पंद्रह परसेंट, दो साल के लिए तीस परसेंट, दैट मीन्स कि तीस percent of total value is equal to nineteen fifty, तीस percent of principal is equal to nineteen fifty percent, percent means क्या होता है, डिवाइडेड बाई हंड्रेड, ठीक है। तो ये कितना हो गया आपके पास में, अगेन प्रिंसिपल की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्सटी फाइव हंड्रेड। इसकी भी जरूरत नहीं थी आपको, इसकी भी जरूरत नहीं थी, बट यहाँ पे ये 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 बातें कब आएंगी, जब आप प्रैक्टिस करोगे, ठीक है।
हाँ जी बताओ, ये वाला पॉइंट क्लियर है सभी को? अब उसके बाद में जब प्रिंसिपल आ गया तो उसके बाद वो कह रहा है कि हाँ जी अब उसने इसके अंदर कुछ पैसे और ऐड कर दिए, कुछ पैसे इसके अंदर और ऐड कर दिए और दूसरी स्कीम के अंदर लगा दी, दूसरी एक स्कीम के अंदर लगा दिए जिसके अंदर उसको टेन परसेंट compound interest मिल रहा है दो साल के लिए। अब जब टेन परसेंट मिल रहा है तो यहाँ से हम प्रिंसिपल कैलकुलेट कर सकते हैं compound interest के बेस पे, compound interest के बेस पे कैलकुलेट कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो इफेक्टिव रेट आपको पता होनी चाहिए, अलग अलग मेथड है फाइंड आउट करने के, तीन मेथड है, ठीक है, जो आपको अच्छा लगे वो आप यूज कर सकते हो। <coughs> पहला मेथड इफेक्टिव रेट। अगर हम देखें इफेक्टिव रेट तो रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर आपके पास गिवन और टाइम है टू इयर्स का, तो इफेक्टिव रेट क्या होती है? अगर आपको लर्न है वेल एंड गुड, नहीं तो सीधा सक्सेसिव लगाओ, क्या होगा ten into ten divided by hundred, कितना हो गया twenty one percent, twenty one percent. That means कि जो प्रिंसिपल है उसका twenty one percent is equal to कितना गिवन है आपके पास, इतना गिवन है। That means what, principal is equal to eight hundred, eight thousand. Means कि अभी अमाउंट उसने कितनी लगाई थी, आठ हजार रुपये लगाई थी, थे उसके पास कितने पैसे, पैंसठ सौ थे, आठ हजार लगाए, that means कि कुछ वैल्यू ऐड करी है, तो कितना ऐड किया उसने, कितना ऐड किया, आठ हजार के अंदर मैंने पैंसठ सौ माइनस कर दिया बेटा, पंद्रह सौ ऐड किया उसने, ठीक है, आंसर आ जाएगा आपके पास पंद्रह सौ। क्लियर? ऐसे भी कर सकते हो। This is the effective rate. Effective rate अगर आपको लर्न है वेल एंड गुड, नहीं तो बहुत आसान है, क्या करना है, दोनों को जो भी आपके पास में रेट है उसको ऐड कर दो, दो साल के लिए ऐड कर दिया, ठीक है, फिर उसको मल्टीप्लाई करके डिवाइड से हंड्रेड कर दो। दो साल है ना, पहला साल दूसरा साल दोनों को ऐड किया, पूरे हो गया, डन। अगर ये है तो आपके पास में बहुत ईजी हो गया, देखो आपने खुद ने देखा कैलकुलेशन कितनी ईजी हो गई। दूसरा अगर हम बात करते हैं फॉर्मूला बेस्ड, तो फॉर्मूला बेस्ड हमें पता है कि अमाउंट का फॉर्मूला क्या होता है, principal into one plus rate by hundred raise to power time. और अगर हम बात करें compound interest की, तो compound interest के लिए बेटा क्या हो गया, अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस करना पड़ेगा, माइनस प्रिंसिपल। अब आप यहाँ पे वैल्यूज पुट करोगे, अब यहाँ पे देखो आपके पास में compound interest गिवन है, रेट गिवन है, टाइम गिवन है, फॉर्मूला पुट करोगे तो आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, तो इसलिए ये मेथड तो बिल्कुल इफेक्टिव नहीं है। दूसरा अगर हम देखें, हाँ जी ये वाला आप लगा सकते हो, अगर आपके पास प्रिंसिपल गिवन है तो आप डायरेक्टली कर सकते हो, बट अगर आपके पास प्रिंसिपल ही गिवन नहीं है that means की कैलकुलेशन ज़्यादा बढ़ जाएँगी। तीसरा है ट्री मेथड। ट्री मेथड क्या कहता है कि हाँ जी आप एज्यूम कर लो कि हमारे पास में और जो प्रिंसिपल है वो कितना है, प्रिंसिपल कितना है, और जो भी आपके पास में रेट गिवन है उसका फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो, ten percent, ten percent is equal to क्या होता है, वन बाई टेन, ठीक है। तो इसका स्क्वायर लेके आपने उसका प्रिंसिपल अज्यूम कर लेना है, ठीक है। अब फर्स्ट ईयर की अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट ईयर में कितना लगेगा बेटा, टेन परसेंट, इसका टेन परसेंट दैट मीन्स कि टेन लगा, ठीक है। सेकेंड ईयर में अगर हम बात करें तो सेकेंड ईयर के अंदर अभी आपको मैंने बताया कि हाँ जी प्रिंसिपल पे तो लगेगी, कितना हो गया टेन परसेंट, दैट मीन्स कि टेन। इसके अलावा प्रीवियस ईयर में जो इंटरेस्ट था ना उस पर भी आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा, उसके ऊपर भी इंटरेस्ट देना पड़ेगा, दैट मीन्स कि इसके ऊपर भी हमें इंटरेस्ट देना है टेन परसेंट, दैट मीन्स कि वन। टोटल कितना हो गया ten ten one twenty one. That means what कि जो ट्वेंटी वन यूनिट्स हैं दीज आर इक्वल टू जो भी आपके पास में गिवन है, गिवन कितना है सोलह सौ अस्सी रुपए गिवन है, is equal to sixteen eighty. That means कि वन यूनिट की वैल्यू कितनी होगी sixteen eighty divided by twenty one, ठीक है, दैट मीन्स कि एट हंड्रेड सॉरी एटी, ठीक है। और आपके पास में फाइंड आउट किसकी वैल्यू करनी है, प्रिंसिपल की, दैट मीन्स कि हंड्रेड की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास eighty into hundred, that means कि एट थाउजेंड। क्लियर। तो अगेन आपके पास में वैल्यू कितनी आ रही है एट थाउजेंड। अब क्वेश्चन यहाँ पे क्या आ रहा है कि जो आपके पास पहले वैल्यू थी उसमें कितना ऐड करे, कितना उसने ऐड किया, तो आठ हजार उसके पास में है, पंद्रह पैंसठ सौ उसके पास पहले से ही थे, दैट मीन्स कि उसने कितना ऐड किया पंद्रह सौ रुपए ऐड किया, तो आंसर कितना आ गया पंद्रह सौ रुपए। तीनों मेथड मैंने आपको बताए, आयो जो आप लोगों को इजी लगता है ना उस मेथड पे प्रैक्टिस करो मैक्सिमम क्वेश्चंस की। ओके नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे क्या है, हाँ जी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, A and B invested sum in ratio two ratio three, two ratio three के अंदर उसने सम इन्वेस्ट किया है at twenty percent and ten percent compound year interest पे। Then if after two years total interest was fifteen ten then what is the amount for A. A के लिए आपको वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ओके अब देखो अगर हम देखें ए और बी का कितना है बेटा, टू रेशियो थ्री है, दैट मीन्स कि अगर मैं ये कंसीडर करूँ इसने टू एक्स रुपीज लगाए, इसने थ्री एक्स रुपीज लगाए, कोई इशू नहीं। अगर हम इसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट देखें तो इसका कितना है ट्वेंटी परसेंट, इसका कितना है टेन परसेंट। अगर हम टाइम देखें तो टाइम कितना है दोनों के लिए टू इयर्स है। टू इयर्स के अंदर इफेक्टिव वाला मेथड सबसे ज़्यादा टाइम कम लेता है आपके पास में, सबसे कम टाइम इफेक्टिव रेट में लगता है अगर टू इयर्स गिवन है। तो अगर टू इयर्स गिवन है तो अब अगर हम इसके अंदर इफेक्टिव रेट की बात करें तो कितना हो गया ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी, अभी मैंने क्या कहा ऐड कर लो दो बार, प्लस जो भी वैल्यू है उनको मल्टीप्लाई कर लो and divided by hundred, this is the effective rate. और ये आपको लिखने की जरूरत नहीं, सॉल्व करने की जरूरत नहीं, आपके माइंड में ही हो जाएगा। देखो कितना आ गया, फोर्टी फोर आ गया, कैसे करोगे Twenty, twenty plus twenty forty, twenty plus twenty forty and twenty into twenty four hundred, four hundred को हंड्रेड से डिवाइड किया कितना आ गया फोर, दैट मीन्स कितना आ गया forty four percent, that means कितना आ गया आपके पास में फोर्टी फोर परसेंट। तो आपके पास में compound interest बेटा कितना बनेगा, forty four percent of two x, ठीक है। अब अगर हम बात करें इस स्कीम की दूसरे की, तो दूसरे के अंदर कितना आएगा आपके पास, इफेक्टिव रेट टेन परसेंट है, ten plus ten twenty, ten into ten hundred, hundred by hundred one, that mean twenty one percent. तो कितना आ गया twenty one percent of three x. और उसने क्या कहा, दोनों का जो compound interest है वो कितना है, पंद्रह सौ दस है, इसको हमने फिफ्टीन टेन के इक्वल पुट कर दिया। पॉइंट क्लियर है? फोर्टी फोर परसेंट क्यों लिखा मैंने, because this is the effective rate, effective rate. Okay, अब यहाँ पे देखो इसको हम सोल्व करते हैं तो कितना आ गया eighty eight percent, eighty eight by hundred x plus ये कितना आ गया आपके पास sixty three by hundred x is equal to fifteen ten. अभी जो हंड्रेड है ये तो दोनों में कॉमन आ रहा है, इसको उधर ले जाते हैं हम, हाँ जी, इस हंड्रेड को हम इधर लेके जाते हैं तो ये यहाँ पे आ गई आपके पास में two zeros. Okay, total value कितनी होगी, आठ और तीन ग्यारह, साठ और छः चौदह और एक पंद्रह, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, ये आ गया आपके पास वन थाउजेंड। एक्स की वैल्यू है one thousand and what we want to find out value for A. A के लिए क्या थी value, two x, two x थी, दैट मीन्स कि कितनी हो जाएगी ए के लिए value, two into one thousand means two thousand. Okay, so answer क्या आ जाएगा आपके पास, two thousand will be the correct answer, two thousand will be the correct answer. Done. हाँ जी, अभी जो छोटे छोटे मेथड्स है ना, ये अगर आप लोगों को समझ आ रहे हैं, आपने इफेक्टिव हो गया, ट्री मेथड, ट्री मेथड अगर आपको अच्छे से नहीं पता तो माइक्रो कोर्सेज अवेलेबल है, वहाँ पे हर एक कंसेप्ट बिल्कुल बारीकी से समझाया हुआ है, एक एक पॉइंट बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करके हाई लेवल तक हमने आपको कंसेप्ट क्लियर करवाया है। ओके, तो आप माइक्रो कोर्स ले सकते हो। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, rupees six thousand when invested at a certain rate at S I for two years it fetches twelve hundred. If the same sum is invested at same rate for rate compounded half yearly. अब बात आती है बेटा हाफ ईयरली का कंसेप्ट है। हाफ ईयरली का मीनिंग क्या है, जब बात हम करते हैं हाफ ईयरली की, मीन्स what कि जो आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो हो जाएगी हाफ, और साल में जहाँ पे एक बार इंटरेस्ट लगना था, अभी कहाँ पे कितनी बार लगेगा, दो बार लगेगा, दो बार लगेगा। मीन्स जो टाइम ड्यूरेशन है, टाइम ड्यूरेशन हाफ हाफ होगी ना, हाफ ईयरली मीन्स हर छः छः महीने के बाद में इंटरेस्ट लगेगा, ठीक है। तो जो रेट है रेट हाफ हो जाएगी और टाइम ड्यूरेशन डबल हो जाएगा। ओके, याद रखना जब भी हाफ ईयरली है रेट हाफ हो जाएगी, टाइम डबल हो जाएगा।
ओके, अब आते क्वेश्चन पे। हाँ जी, प्रिंसिपल गिवन है आपके पास, टाइम गिवन है, इंटरेस्ट गिवन है। दैट मीन्स कि we want to find out rate. Rate calculate कर लेंगे। रेट कितना हो जाएगा आपके पास, रेट विल बी, आ, ये हो गया आपके पास simple interest into hundred divided by six thousand into time. Okay, वैसे भी हम इसको इजीली कर सकते हैं। दो साल के लिए इंटरेस्ट कितना मिला है बारह सौ, एक साल का कितना मिलेगा छह सौ, छह सौ सिक्स थाउजेंड का कितना है दस परसेंट, दस परसेंट रेट आ जाएगी। ओके, ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो। तो ये हमारे पास में तीन जीरो ये ऐसे कैंसिल आउट होगी बेटा, वन आ गया, कितना आ गया आपके पास में टेन परसेंट। अब उसने कहा कि जो सेम रेट है उससे उसने कुछ पैसा लगाया हाफ ईयरली पे। अब जो ये जो पैसा सम था हमारे पास में कितना सम है सिक्स थाउजेंड। अब ये जो सिक्स थाउजेंड है उसने ten percent rate of interest पे लगाया है, और कैसे half yearly, half yearly for one year, one year that means कि ये डबल हो जाएगा, ठीक है, और रेट कितनी हो जाएगी हाफ हो जाएगी। अगर हाफ ईयरली है, देखिए है यहाँ पे लिखा है उसने कि हाफ ईयरली है, हाफ ईयरली है तो रेट क्या हो जाएगी आपके पास में फाइव परसेंट हो जाएगी। ओके, अब जब टाइम डबल हो गया that means what, time double हो गया दैट मीन्स अब अगेन आप इफेक्टिव रेट का मेथड लगा सकते हो, इफेक्टिव रेट का मेथड लगा सकते हो। अब फाइव परसेंट के हिसाब से इफेक्टिव रेट कितनी बनेगी टू इयर्स के लिए। अब ये टू इयर्स नहीं है बेटा, ये टाइम क्वांटम होता है, ठीक है। तो इफेक्टिव रेट कितनी होगी अगर आपके पास में टू है तो five plus five, five plus five कितना हो गया ten, five into five twenty five, twenty five by hundred that means कि पॉइंट ट्वेंटी फाइव, तो कितना आ गया पॉइंट टू फाइव। ओके, क्या फाइंड आउट करना है compound interest. तो compound interest कितना आ जाएगा principal into principal six thousand into जो भी आपके पास में रेट है। पॉइंट को रिमूव किया, दो जीरो परसेंटेज की दो जीरो, ठीक है। सॉल्व करो, ये तीन जीरोस बेटा कैंसिल आउट होगी, फाइव की टेबल से ये जा रहा है, फाइव से ही हो गया अपने पास में टू, और ये हो गया आपके पास में टू से थ्री, तो वैल्यू कितनी होगी सिक्स हंड्रेड एंड फिफ्टीन। सो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास six hundred and fifteen will be the correct answer, six hundred and fifteen will be the correct answer. Done. Next देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, हाँ जी, next question, difference between simple interest and compound interest, again important है। ये देखो यहाँ पे क्या है आपके पास में कि अगर हम दो साल की बात करें तो सिंपल इंटरेस्ट और compound interest, फर्स्ट ईयर के अंदर जो सिंपल इंटरेस्ट है वो तो हमेशा सेम ही रहता है। फर्स्ट ईयर के अंदर सिंपल इंटरेस्ट और compound interest दोनों सेम रहते हैं, बट सेकंड ईयर के अंदर डिफरेंस आता है। क्या डिफरेंस आता है कि जो पहले साल पे इंटरेस्ट लगा होता है उस पर भी इंटरेस्ट लगता है। डन। तो अब यहाँ पे क्या गिवन है, difference of the compound interest received in first year and second year is twenty percent per annum at compound interest is twelve thousand, twelve hundred. अब जैसे इसने first year and second year कहा है, that means what कि सिंपल इंटरेस्ट और compound interest का डिफरेंस कह रहा है वो। सिंपल इंटरेस्ट और compound interest का डिफरेंस अगर आपके पास गिवन है तो फॉर्मूला ज्यादा बेटर है। मैं बता देती हूँ क्या है formula. Compound interest minus simple interest क्या होता है, पी आर स्क्वायर होता है बेटा, पी आर स्क्वायर। अब आर हमें पता है किसमें होती है, परसेंटेज में होती है। परसेंटेज मीन्स बटा सौ, दैट मीन्स कि हंड्रेड का भी स्क्वायर हो जाएगा। ओके, तो यही हमने यहाँ पे अप्लाई करना है। तो अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि पी की मैं बात करूं तो मुझे नहीं पता, आर कितना, twenty percent, twenty percent that means कि इसका स्क्वायर कितना हो गया, फोर हंड्रेड, ट्वेंटी का स्क्वायर किया मैंने, लिख देती हूँ, rate square divided by hundred square is equal to what, ये आपके पास गिवन है कितना, बारह सौ। ओके, अब करते हैं इसको सौ, hundred into hundred is equal to twelve hundred. Okay, ये दो जीरो हमारी इसके साथ कैंसिल आउट होगी। ये हमारे पास में हाँ जो चार है, चार से हो गया बेटा तीन, तो पी की वैल्यू कितनी आ गई, ये जो दो जीरो है ये हमारे पास में इधर चलेगी, कितना आ गया thirty thousand. So answer will be thirty thousand. Okay, next देखिए, अब ये था टू इयर्स के लिए, कितना था डिफरेंस अगर आपके पास में गिवन है टू इयर्स के लिए। अगर थ्री इयर्स गिवन है तो क्या करेंगे, अगर थ्री इयर्स गिवन है तो थ्री इयर्स के लिए फॉर्मूला क्या है वो भी देखो, क्या है क्वेश्चन देखो पहले तो, the difference between the simple interest and compound interest at the rate of twelve percent on the same amount for three years is one one two point three two, then what is the principal amount if the interest is compounded annually. अब टू इयर्स के लिए क्या था हमारे पास में, P R square, P R square था। अगर हम बात करते हैं थ्री इयर्स के लिए तो थ्री इयर्स के लिए क्या रहेगा, पी आर स्क्वायर तो रहेगा ही रहेगा हमारे साथ में, और साथ में हमने क्या कर देना है, three hundred plus R by hundred. Okay, अब आर स्क्वायर है दैट मीन्स what कि प्रिंस जो रेट है, रेट किसमें होती है, परसेंटेज में, तो इसकी परसेंटेज क्या क्या होगा आपके पास में, हंड्रेड स्क्वायर हो गया।
ओके, बस वैल्यूज पुट करनी है आपको, चलो करते हैं पुट। तो यहाँ पे देखो बेटा प्रिंसिपल आपको कैलकुलेट करना है, रेट, रेट कितनी है twelve percent, twelve percent that means कितना हो गया one forty four into three hundred, rate कितनी है twelve, three hundred plus twelve, three hundred twelve, okay, divided by hundred ये, हंड्रेड ये और हंड्रेड ये, और ये किसके इक्वल गिवन है आपको one one two point three two. अगर हम इस पॉइंट को रिमूव करते हैं तो वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास में, डिवाइडेड बाई हंड्रेड, क्या आ जाएगा डिवाइडेड बाई हंड्रेड, एक हंड्रेड ये हमारा इसके साथ में कैंसिल आउट हो गया, एक हंड्रेड हमारा इसके साथ में कैंसिल आउट हो गया। बस अब आप इसको सॉल्व करेंगे आपका आंसर आ जाएगा। सॉल्व करोगे बेटा आंसर आ जाएगा आपके पास में। पहले देखो अगर हम इसको कैंसिल आउट करते हैं तो ये हो गया हमारा फोर से कैंसिल आउट हो गया, चार तिया बारह, चार छः के चौबीस, चार से ही हो गया बेटा आपके पास पच्चीस, ठीक है। और इसको अगर हम कैंसिल आउट करते हैं तो ये वैल्यू आ जाएगी आपके पास में, इसी से ही कर लो, डायरेक्ट करके देख लो। ये देखो ये अपने पास में हाँ वैल्यू आ जाएगी बेटा तीन से तीन तिया बारह तिया छत्तीस, तीन तिया नौ, ये हो गया आपके पास में बारह, थर्टी सिक्स ही आएगा ये, ये कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स आएगा, ठीक है। अब ये जो थर्टी सिक्स है ये इसके साथ में अगेन फर्दर कैंसिल आउट हो गया, ये जो थर्टी सिक्स था ये इसके साथ में यहाँ पे कैंसिल आउट हो गया, ये ट्वेंटी फाइव इधर चला गया, ट्वेंटी फाइव और ये हंड्रेड भी इधर चला गया, दैट मीन्स कि प्रिंसिपल की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। तो answer will be option B twenty five hundred. Okay, कोई इसके अंदर डाउट? आई होप सभी को क्लियर है, सभी को क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, a man received interest of rupees three four five six when he invested P at twelve percent per annum at simple interest for three years. अब इसको डायरेक्ट करके देखो आप, थ्री इयर्स के लिए कह रहा है, एक साल के लिए बारह परसेंट, तीन साल के लिए छत्तीस परसेंट, छत्तीस परसेंट, छत्तीस परसेंट प्रिंसिपल का कितना गिवन है आपके पास में three four five six, thirty six से सीधा डिवाइड कर लो इसको, आपका आंसर आ जाएगा कि इतना आपके पास में यहाँ पे क्या है टाइम वो जो है आपका सॉरी प्रिंसिपल आ जाएगा, ठीक है, प्रिंसिपल आ जाएगा। बताओ इसमें कोई डाउट? क्या कह रही हूँ मैं, ये हो गया बेटा बारह तीन, thirty six percent, thirty six percent of principal is three four five six, ये गिवन है, ठीक है। फॉर्मूला में पुट करके करना, फॉर्मूला में कर लो, ऐसे करना ऐसे कर लो, डायरेक्ट करोगे ज्यादा बेटर रहेगा, डायरेक्ट करोगे आपके पास में ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व करो, नहीं जा रहा वैसे, आ, देखो इसको आ, करते हैं हम, पहले फोर से करते हैं, चार निम छत्तीस, चार आठे बत्तीस, दो, चार आठे बत्तीस, चार निम छत्तीस, ठीक है। नौ से करो, आ, चार आठ बत्तीस, दो पाँच, चार छः चौबीस, चार चौके सोलह, हाँ जी इतना आएगा। ठीक है, कितना आ गया, ये आ गया। आगे करो, नौ से, नौ से करेंगे तो ये हो गया हमारे पास में नौ में इक्यासी, ठीक है, नौ छः के चौवन, तो पी की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, नाइन्टी सिक्स हंड्रेड आ गया। ओके, इसके अलावा अगर हम वैसे करें तो अगर आप वैसे देखते हो तो प्रिंसिपल की वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो कैसे करोगे, दूसरा जो अगर फॉर्मूले से करते हो तो प्रिंसिपल इज इक्वल टू क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट बेटा three four five six into hundred divided by rate into time, rate है ट्वेल्व, टाइम है थ्री। देखो वही तो आया है थर्टी सिक्स, वही आया सेम, तो वैल्यू सेम आएगी। जैसे आप लोगों को अच्छा लगता है वैसे आप कर सकते हो। ओके, अब उसके बाद में है हमारे पास if he receive P plus forty four hundred at fifty five पर at fifteen percent per annum at compounding annually for two year, then find the interest received by him. <coughs> कह रहा है कि उसको इंटरेस्ट कितना मिलेगा। अब प्रिंसिपल यहाँ पे देखो पी की वैल्यू हम ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं। उसने कहा कि नेक्स्ट टर्म के लिए उसने क्या किया, उसके अंदर फोर्टी फोर हंड्रेड ऐड कर दी, फोर्टी फोर हंड्रेड इसके अंदर ऐड करे, दैट मीन्स की वैल्यू कितनी होगी आपके पास में, आ, ये हो गया बेटा अपने पास में फोर्टीन थाउजेंड, फोर्टीन थाउजेंड आ गया। अब फोर्टीन थाउजेंड आपके पास प्रिंसिपल है, कह रहा पंद्रह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लगाना दो साल के लिए। तो इन देखते हैं तो इफेक्टिव कितनी होगी आपके पास में, फिफ्टीन परसेंट है, fifteen fifteen thirty, fifteen fifteen thirty, अभी मैंने आपको बताया कितना हो गया थर्टी। फिर इन दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगी तो fifteen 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 into fifteen कितना हो गया, टू ट्वेंटी फाइव हो गया, तो टू पॉइंट टू फाइव ये हो गया बेटा, कितना हो जाएगा थर्टी टू पॉइंट टू फाइव आ गया। डायरेक्टली इसको फाइंड आउट करना सीखो, ठीक है। तो कितना आ गया आपके पास में बत्तीस पॉइंट पच्चीस, इसके अकॉर्डिंग आप इसको कैलकुलेट कर लोगे तो compound interest कितना आ गया आपके पास, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल यहाँ पे देखो क्या कहा है उसने, P plus forty four hundred, P plus forty four hundred that means की फोर्टीन, ओके, तो फोर्टीन थाउजेंड into thirty two point two five, two point two five की दो जीरोस, पॉइंट को रिमूव किया हमने, और परसेंटेज की दो जीरोस, ओके। इसको आप सॉल्व करोगे, तीन जीरो तो बेटा ये यहाँ पे अपने पास में कैंसिल आउट होगी, तीन जीरो तो यहीं पे कैंसिल आउट होगी, इस टेन को रिमूव करेंगे तो ये हो गया आपके पास में, दो से करेंगे तो ये हो गया सात, पाँच से करोगे तो ये हो गया पाँच छः तीस, दो पाँचों के बीस, पाँच पाँच पच्चीस, ओके। सॉल्व करेंगे, सॉल्व करेंगे तो आपके पास में आंसर आ जाएगा। ये हो गया अपने पास में सात पाँच पैंतीस, सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस से 45. Okay, so option A will be the correct answer, option A will be the correct answer. तो अगर कोई डाउट आ रहा है, कोई भी अगर आप लोगों को डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देंगे। अगर इफेक्टिव रेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आपके पास में टू इयर्स का गिवन है तो इफेक्टिव रेट से आप उसको कैलकुलेट कर सकते हो। ओके, ट्री मेथड भी इंपॉर्टेंट है, ट्री मेथड भी इंपॉर्टेंट है, वो वेरियस टाइप ऑफ क्वेश्चंस पे डिपेंड करता है। ट्री मेथड भी इंपॉर्टेंट है। अब यही जो था इसको आप ट्री मेथड से भी कर सकते हैं तो उससे भी इजीली हो जाएगा। ठीक है, तो आज के क्लास के अंदर इतना ही डिस्कस करेंगे, बाकी करते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है, कुछ समझ आया तो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में। So students thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।